हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरिसव Abhipsa Education For Excellence के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो हम जो है class10th science का आज डिस्कस कर रहे हैं चैप्टर नंबर फाइव के बारे में, जिसमें हम काफ़ी हद तक क्या पढ़ लेते बच्चों, हमने पढ़ रखा था इसके बारे में, जो यूनिट आपके नाइन है चैप्टर नंबर फाइव, जिसमें हम मुख्य रूप से पढ़ रहे थे पारिस्थितिक तंत्र में जो ऊर्जा का फ्लो है, ऊर्जा का प्रवाह है, उसके बारे में पढ़ रहे थे। काफ़ी हद तक हमने इस चैप्टर का पूरा डिस्कशन कर रखा था और जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उस पर भी हमने चर्चा कर दिया था और कुछ जो बच गया उस पर आज फिर से डिस्कस करने वाले हैं। ये चैप्टर सिर्फ चार नंबर के आने वाली है, मतलब इससे क्वेश्चन जो चार नंबर के आने वाली है। दो नंबर का ऑब्जेक्टिव, जिससे क्वेश्चन क्या रहता है, प्रथम पोषक स्तर, द्वितीय स्तर, और ये पिरामिड सीधा बनता है, उल्टा बनता है, जैसा भी हो। और, और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन क्या आता है इससे, इससे ज़्यादा क्वेश्चन आएगा अगर तो सर्वाहारी, मांसाहारी और शाकाहारी से संबंधित क्वेश्चन आ रहा है, जो कि एमसीक्यू आपके और क्या आप जो सही जोड़ी है उसमें से आ जा रहा है। अब बच्चा दो नंबर क्वेश्चन जिस पर डिस्कशन हमने पिछले लेक्चर में भी किया था और आज और जो बच गया उस पर आज करने वाले भाई। तो इसमें ज़्यादा क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो क्वेश्चन नया नया आता रहे, इसमें क्वेश्चन वही से आता है जो कि आप पढ़े हैं और जो जिसके बारे में आप जानते हैं। तो इसी कड़ी की शुरुआत करते हुए भी आज देखते हैं फिर से इस चैप्टर के बारे में जो क्वेश्चन है आपका, और हम जो पढ़ रहे हैं वो किससे संबंधित है भाई, पर्यावरण से संबंधित है, है ना, आपके जो इन्वायरमेंट है उससे संबंधित है, ये तो आपको पता ही है। अब उसी कड़ी की शुरुआत कर ही देते हैं और देखते हैं क्वेश्चन क्या आया था इंपॉर्टेंट उसको। तो ये क्या आया था दो हज़ार अठारह और उन्नीस और बाईस में पूछा गया था, खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में तीन अंतर लिखिए और उसके अंतर बारे में बताइए। तो भाई खाद्य श्रृंखला, श्रृंखला बोलते ही पता चल रहा है चैन के बारे में सर। चैन है मतलब क्या, कड़ी दर कड़ी बढ़ता रहेगा। कैसे कड़ी दर कड़ी बढ़ता रहेगा? घास फूस, घास फूस को कौन खा रहा है, बकरी, है ना, बकरी खा रहा है। बकरी को कौन खा रहा है, बकरी खरगोश खा रहा है ना, किसको, घास को। उसको कौन खा रहा है, उसको खा रहा है सांप, सांप और कोई और जो आपके छोटे छोटे जीव जंतु वो किसको खा रहा है, बकरी को। फिर इस सांप को कौन खा रहा है, गिद्ध खा रहा है, लकड़बग्घा खा रहा है, भेड़ खा रहा है, है ना, ये सब लकड़बग्घा और आपका क्या और सियार, ये सब खा रहे हैं। फिर उसको कौन खा रहा है, बाघ, चीतल। ये सीक्वेंस तो चलता है, मैंने डिस्कस किया था पिछले लेक्चर में। अब ये चलता है सर, ये बना दिया क्या, खाद्य श्रृंखला, है ना। अब ये बना दिया क्या, खाद्य श्रृंखला। अब ये बनता है खाद्य श्रृंखला। इस खाद्य श्रृंखला में हमें क्या पता चला कि यह जो है चैन के रूप में चल रहा है, चैन सीक्वेंस के रूप में चल रहा है, है ना। क्या कैसे सीक्वेंस चल रहा है, घास, खरगोश। फिर मैं बात करूं इस खरगोश को कौन खा रहा है बोल रहा हूं, चलो सांप खा रहा है बोल रहा हूं, है ना। फिर इस सांप को कौन खा रहा है, गिद्ध खा रहा है। इस गिद्ध को कौन खा रहा है भाई, बाघ, शेर खा रहा है। अब देखो यहां से मजेदार पता, चीज पता चलेगा, घास को खा रहा है खरगोश, खरगोश को खा रहा है सांप, है ना, सांप को खा रहा है गिद्ध, गिद्ध को खा रहा है बाघ। अब ये किस रूप में चल रहा है बताओ, श्रृंखला के रूप में चल रहा है। इसको खाने वाला ये है, इसको खाने वाला ये है, इसको खाने वाला ये है, इसको खाने वाला ये, ये जो है इसको खा नहीं सकता, ये तो आपको पता ही होगा, ये जो है इसको खा नहीं सकता डायरेक्ट, है ना, ये सीक्वेंस जरूर चलता रहता है ये, लेकिन हाँ भाई ये इसको खा सकता है। लेकिन इस चीज को मैं बताते हुए आपको ये बता दूं अच्छे से कि ये जो है सीक्वेंस जो चल रहा है, जो चैन चल रहा है, उसको मैं बोलता हूँ खाद्य श्रृंखला। अब इस जो चैन जो चल रहा है उस कंप्लीट श्रृंखला को अगर मैं बात करूं तो इसको मैं बोल सकता हूं क्या, जाल बोल सकता हूं, वेब बोल सकता हूं। क्यों? क्योंकि ये कंप्लीट जो कहीं ना कहीं डिपेंड है एक दूसरे ऊपर। क्यों? बाघ जो है गिद्ध खा सकता है, बाघ जो है सांप को भी खा सकता है, बाघ जो है खरगोश को भी खा सकता है, या फिर गिद्ध जो है सांप को खा रहा है, ये इससे इंटरलिंक है, मतलब ये इससे मिला हुआ है। अब ये इससे मिला हुआ है, जुड़ा हुआ है, तो ये जो है एक क्या बना रहा है भाई, ये जो है आपस में एक इतना जो कंप्लीट क्या बना दिया, एक कंप्लीट बना दिया, साइकिल बना दिया, एक वेब बना दिया, जाल बना दिया, खाद्य श्रृंखला को कंप्लीट कर रहा है ये। कैसे? क्योंकि ये जो है कंप्लीट करते हुए जीव जंतु एक दूसरे को खाकर ये जीवित रह सकते हैं, या फिर ये बोल सकता हूँ ये बिना एक दूसरे को खाए जीवित नहीं रह सकता। जो सीक्वेंस चल रहा है, चैन के रूप में चल रहा है, उसको बोल दूंगा श्रृंखला, और जो तीनों जो है जो चैन बनता है वो कंप्लीट हुआ अवस्था में बोलूँ तो उसको मैं बोल दूंगा क्या, उसको मैं बोल दूंगा जाल, उसको बोलूंगा खाद्य जाल। बात समझ में आई बच्चों यहाँ तक, है ना। और, और देखो जीवों की श्रृंखला जो भोजन के आधार पर एक दूसरे से संबंधित रहती है वो खाद्य श्रृंखला कहलाती है, तो पता ही है। विभिन्न खाद्य श्रृंखलाएं मिलकर खाद्य जाल बना रही है, जैसा कि मैं अभी डिस्कस किया, ठीक है। और, और देखो इसमें एक जीव का भोज्य पदार्थ तथा ऊर्जा का स्थानांतरण दूसरे जीव में होता है। देखो जो चीज मैं अभी बोला हूँ ओवरली, है ना, जो अभी जितना बोला हूँ वही चीज अभी यहाँ लिखा हुआ है। इसमें एक जीव का भोजन दूसरा जीव होता है, जाहिर सी बात है, जीव स्पेसिफिक नहीं रहता। खाद्य वेब की बात करूं तो ये जो है इसको कंप्लीट बोल सकता हूं मैं, तो ये इसको भी खा सकता है, इसको भी खा सकता है, ठीक है। और अगर मैं बोलूं खरगोश जो है इसको खा रहा है सर, तो ये छोटा चीज है, चलो प्रथम पोषक स्तर की बात कर रहा है ये, है ना। तो लेकिन ये बाकी जो है इस लिंक है वो इसको भी खा सकता है, अगर बाघ को खरगोश मिला तो खा सकता है, ठीक है। ये तीनों जो है एकदम डिपेंड है, ऐसा वाली बात ही नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो है अपना जाल बना सकता है, ये इसको भी खा सकता है जब जरूरत पड़े तो, है ना। तो मतलब ऐसा नहीं है कि ये जो है ये चैन से चलता है, चैन रूप में चले तभी खाद्य श्रृंखला बनी रहती है, ये तो ये, ये यहाँ तक तो सही बात है। लेकिन जब जरूरत पड़े बाघ को तो ये भी खाया जा सकता है, या फिर मैं बोलूँ अगर तीनों चारों को ले, लेकर चलूँ तो इस श्रृंखला जो बना हुआ है, जो जाल बन जाता है ये आपस में लेके, वो कहलाता है क्या, खाद्य जाल, ठीक। यहाँ तक समझ में आया। फिर यह इसका आकार जो छोटा होता है और इसका आकार बड़ा होता है, जाहिर सी बात है। जाल का मतलब क्या है, जो खाद्य श्रृंखला बना हुआ है उसी को ही जाल बोलता हूं मैं। कंप्लीट जो बना हुआ है तो जाल जाहिर सी बात है, वेब जो है खाद्य जाल जो है बड़ा रहेगा और छोटा क्या रहेगा आपका खाद्य श्रृंखला। यहाँ तक बात समझ में आई। और क्या बोल सकता हूँ, इसकी दिशा कैसे, एक छोटे से बड़े की दिशा की ओर चलेगी, एक दिशा से चलेगी। कौन? सिर्फ खाद्य श्रृंखला है। लेकिन ये खाद्य जाल वो जो है किसी को भी रैंडमली उठा दिया जा सकता है, इसका दिशा जो है स्पेसिफिक नहीं रहता। तो इस प्रकार आप दो नंबर के क्वेश्चन में इसको देख सकते हैं भाई। आया समझ में बच्चों? ज्यादा कुछ डिस्क्राइब नहीं है। खाद्य जाल मतलब ये है कि बड़ा रूप में ले लो श्रृंखला का और खाद्य श्रृंखला चेन के रूप में चलाओ, ठीक। ये है खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या मनुष्य की बढ़ती आबादी का बाघों की संख्या पर कोई असर पड़ रहा है? वर्णन कीजिए, 2019 में पूछा गया है। अब देखो ये जो है कोई पढ़ाने पढ़ने वाली बात नहीं है, ये आपके खुद के मगज खुद के दिमाग के ऊपर है कि क्या वाकई में मनुष्य की बढ़ती आबादी, जो जनसंख्या बढ़ रहा है, पॉपुलेशन बढ़ रहा है बच्चों, जो पॉपुलेशन बढ़ रहा है उसका इफेक्ट बाघों के पड़ रहा है क्या? अब मजेदार कहानी बताता हूं मैं आपको। जो आपको बाघ दिखाई दे रहा है, अब रियलिटी में जब आप अभी अब जैसे आप अवचेतन मन चेतन मन की बात की बात है, अब जब से आप क्या कर रहे हो समझना चालू किए हो, तो क्या आपको बाघ कहीं पर हमला किया, क्या बाघ कहीं पे आया, ऐसा कुछ ज़्यादा न्यूज़ में सुने हो? बहुत कम सुने हो। क्यों? क्योंकि अब बाघों की मात्रा जो पहले से बहुत कम हो गई। पहले तो ये था कि कुछ जगह ऐसे था जहाँ जंगल एरिया मत जाओ क्योंकि वहाँ पर बाघ आ जाती हैं, शेर आ जाता है, ऐसा बोला जाता था। लेकिन अब, अब तो हमें बाघ को देखने के लिए किसी जू जाना पड़ता है, किसी पार्क में जाना पड़ता है, तब जाकर आपको दिखेगा, और वो भी सोया अवस्था में दिखेगा एक आध दो मुश्किल से, है ना। मतलब देखो रियलिटी क्या बोल रहा है कि रियलिटी में हमारी बाघों की संख्या कम ही हो गई है। अब करंटली भी 10 साल की बात करूं तो अभी कम हुआ है, इससे पहले तो था, था इतना कि हम काउंट कर सकते थे, ऐसा था, है ना। अरे पहले इतना था कि हम काउंट नहीं कर पाते थे, अब इतना था है जो हम काउंट कर पा रहे हैं और कम मात्रा में है। मतलब बाघों की संख्या में बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ा है। अब ये क्यों पड़ा है, इसके पीछे बहुत सारे रीजन हैं, जिसमें से एक स्पेसिफिक कहा जाए अगर तो ये बोलूंगा मैं कि जनसंख्या के जो आपका जो बढ़ रहा है, जो पॉपुलेशन बढ़ रहा है, लोगों का दबाव बढ़ रहा है, अर्थ में जितना ज़्यादा लोगों का दबाव बढ़ रहा है, बाघों पर इफेक्ट पड़ रहा है। अब वो कैसे होता होगा सर, इस पर चर्चा करते हैं। तो सोचो सर, जनसंख्या बढ़ने से बाघ लोग डर के जा रहे हैं कहीं, या फिर बाघ लोग मतलब ये शेर लोग, टाइगर लोग, ये लोग कैसे ऑटोमेटिक जनसंख्या बढ़ने से गायब हो रहे हैं? थोड़ा दिमाग लगाओ, क्या हो सकता है इसका रीजन। अगर मैं बात करूं इसका रीजन का, तो ये कहीं ना कहीं मुझे लग सकता है कि जनसंख्या बढ़ने से हमारा क्या हो रहा है, जनसंख्या बढ़ने से हमारे खाना पीना ज़्यादा जरूरत पड़ रहा है, खाना पीना ज़्यादा जरूरत पड़ रहा है तो हमें ईंधन के सोर्स जैसे लकड़ी ये ज़्यादा पड़ रहा है, स्टडी मटेरियल के लिए आपको पेड़ की आवश्यकता पड़ती है, क्यों, पेपर भी उसी से बढ़ रहा है। आपके जो रिक्वायरमेंट था, जितना एग्जाम दिलाते थे, आज दबाव बढ़ गया तो ज़्यादा ही लोग एग्जाम दिला रहे हैं, ज़्यादा लोग अखबार पढ़ रहे हैं, ज़्यादा लोगों को पेपर से ज़रूरत पड़ रहा है, डेली यूज़ के लिए जो सामान उत्पन्न हो रहा है मतलब जो बन रहा है उसमें भी पेपर का यूज़ हो रहा है। और दबाव किस में पड़ रहा है, वन में। वन में ज़्यादा दबाव पड़ रहा है मतलब वनों की कटाई हो रही है, पेड़ों की कमी हो रही है, पेड़ों की कमी हो रही है तो फिर जंगल में रहने वाला शेर कहाँ जाएगा भाई?
बात समझ में आई भी कैसे इंटरलिंक है, कैसे हमारा दबाव जो है, जनसंख्या जो है, कैसे इन पर इफेक्ट पड़ रहा है। और आज देखिए, आज कम दिख रहा है हमारा शेर बाघ, समझ पा रहे हैं भाई? तो ये बोल सकता हूँ कि बढ़ते दबाव में वनों की कटाई ज़्यादा हो रही है, वनों की कटाई होने के कारण उन लोग के लिए स्पेस भी नहीं मिल पा रहा है, और दैनिक जीवन में इंसान इतना ज़्यादा दोहन कर दे रहा है, जंगल से लेकर आपके जितना भी हर वो मटेरियल, हर वो इन्वायरमेंट जिसको पर्यावरणीय इतना नुकसान पहुँच रहा है, जिसके कारण पशु पक्षी और जीव जंतु को भी नुकसान दोहन करना पड़ रहा है। तो ये बोल सकता हूं मैं सर कि जो आपके मनुष्य की बढ़ती आबादी है वो बाघों की संख्या पर बिल्कुल असर पहुंचा रहा है, जो कि आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये पूछा जा सकता है। और आपको बिल्कुल ऐसा नहीं है कि रटे रुटाए लिखना है, आपको जो आपके मगज में है, जो आपके दिमाग में है, जो आप कॉमन सेंस लगा के लिख रहे हैं वो लिखिए, क्योंकि आपको मार्क्स मिलने से कोई नहीं रोक सकता। आपको इतना तो पता ही है जनसंख्या का क्या इफेक्ट पड़ता है, आप social science में भी पढ़ के आए होंगे जनसंख्या का कितना नुकसान है, कहाँ गरीबी से लेकर बेरोजगारी तक, ये सब पता ही है ना आपको, वही सब है। और जो आप खुद के दिमाग में जो आ रहा है वो बिल्कुल आंसर लिखिए। मैं स्पेसिफिक आंसर देने का इसमें बाकायदा राय ऐसा लिखिए और फिर ये ऐसा होने पे ये होता है करके नहीं बताऊंगा आपको, आपको मैं समझा दिया हूँ, आप बिल्कुल इसका आंसर अच्छे से लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था इस चैप्टर से जो बच गया था। और जो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आती है वो आती है क्या, पिरामिड जो सीधा रहता है उल्टा रहता है उस पर। लेकिन वो जो है मुख्य रूप से आप कक्षा बारहवीं में, कक्षा ग्यारहवीं में जब जाएंगे हायर क्लास में तब अच्छे से पढ़ेंगे। अभी जो है आप उसके बारे में थोड़ा बेसिक जानकारी ले ही लीजिए, और ज़्यादा पूछा जाता नहीं उससे, उससे सिर्फ बेसिक क्वेश्चन आ सकता है, मैं उस पर भी चर्चा करने वाला हूँ भाई। तो चलो देखते हैं, अब हम देखते हैं क्या कार्बन चक्र को बनाइए। हाँ, एक क्वेश्चन ये आ सकता है भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। अब कार्बन साइकिल, ये कार्बन का जो साइकिल है वो क्या होता है भाई, कार्बन का जो साइकिल है वो क्या है, इस पर चर्चा करते हैं। अब ये दिखाई दे रहा है आपको कार्बन का साइकिल, इस पर चर्चा करते हैं भाई। ये क्या है सर, तो हमें क्या पता है भाई, ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है, ऊर्जा का मुख्य स्रोत है सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा मतलब सन से मिलने वाली लाइट है ना, लाइट एनर्जी। अब उस एनर्जी का यूज कौन करता है भाई, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है कहाँ, पौधों में होती है, ये तो पता ही है आपको। अब प्रकाश संश्लेषण में क्या होता है, वो जितना एनर्जी यूज करता है, इसी बीच में बात करना चाहूंगा, टेन परसेंट नियम है एनर्जी का। इसमें बता दूं कि ये जो क्वेश्चन है वो हायर क्लास में पूछा जाता है, लेकिन अगर बात की बात है आपके कक्षा दसवीं में पूछ दिया जाए तो उसके बारे में भी आपको जानना भी जरूरी, सिलेबस में दिया हुआ है। ये टेन परसेंट का रूल क्या बोलता है सर, टेन परसेंट का रूल ये है कि जो एनर्जी मिल रहा है सौर, जो आपका सौर क्या होता है, सूर्य से जो एनर्जी मिल रहा है, सन से जो एनर्जी मिल रहा है, उसको कितना मिल रहा है। जैसे मैं बोलूँ कि सूर्य जो है आपको हंड्रेड परसेंट दे रहा है एनर्जी, किसको, पौधों को। अब वो क्या करता है, वो जो टेन परसेंट बस अपने अंदर लेता है, अब्जॉर्ब करता है, और बाकी जो नाइन्टी परसेंट उसको निकाल देता है। क्यों? क्योंकि वो जो है उष्मा के रूप में उसको बाहर कर देता है, उसको टेन परसेंट ही कंज्यूम कर पाता है। कौन?
पौधे। अब वो पौधे जो है, अब पौधे पे डिपेंड कौन है? हम जीव जंतु डिपेंड है ना भाई, पौधे से अब जीव जंतु डिपेंड है, जीव जंतु पर हम डिपेंड है। तो अब क्या होता है, अब ये पौधा है वो टेन परसेंट क्या किया है, टेन परसेंट पौधा जो है रखा हुआ एनर्जी, उसको अब वो यूज करेगा अपने लिए। अब देखो, अब कंफ्यूज नहीं होना है, मैथमेटिक नहीं पढ़ाऊं मैं आपको, ये बोल रहा हूं कि सौर ऊर्जा से टेन परसेंट कंज्यूम किया कौन, हरे पेड़ पौधे, वो टेन परसेंट उसके लिए क्या हो, सफिशिएंट है, किसके लिए, पेड़ पौधों के लिए। अब वो टेन परसेंट के निर्भर कौन होगा, दूसरे जीव जंतु। अब वो क्या करता है, पेड़ पौधे सोचता है कि ये टेन परसेंट मेरे सफिशिएंट है, ये मेरे लिए कंप्लीट है, तो कंप्लीट मतलब वो समझ ले मेरे लिए हंड्रेड परसेंट के भांति काम कर रहा है, वो जो टेन परसेंट मिला हुआ है। अब वो हंड्रेड परसेंट हुआ, उससे अब जो आपके पेड़ पौधे से और छोटे जीव जंतु जो ले रहे हैं, जस्ट लाइक खरगोश लोग ले रहे हैं, बकरी लोग ले रहे हैं, उससे वो क्या करता है, उस हंड्रेड परसेंट से टेन परसेंट लेता है। समझ रहे हैं? ये साइकिल देखो, साइकिल कैसे बढ़ रहा है, सौर ऊर्जा से हंड्रेड परसेंट आया, हंड्रेड परसेंट से टेन परसेंट बस यूज किया हरे पेड़ पौधे, उस टेन परसेंट को वो फिर देता है किसको, वो देता है किसको, बकरी और आपके जो एनिमल है उसको देता है। अब उससे आपको क्या पता चलता है कि वो लोग भी दस परसेंट यूज करते हैं, फिर नाइन्टी परसेंट इधर उधर में उसमें क्या कर देता है, ऊर्जा को वेस्ट कर देता है। अब वो उसके टेन परसेंट से फिर जो दूसरा पोषक स्तर है वो भी टेन परसेंट यूज कर पाता है, फिर ये सीढ़ी चलता रहता है, ये चैन चलता रहता है। इसको बोलते हैं भाई ऊर्जा के दस परसेंट का नियम। अब इसको मैं अगर साफ साफ शब्दों में बोलूं तो मैं बता दूं ये क्या होता है। <clears throat> कार्बन चक्र में थोड़ी देर बताऊंगा, वो भी ईजी है, मैं अभी टेन परसेंट के बारे में बात कर रहा हूं तो उसके बारे में बता ही देता हूं। ये एक ही श्रेणी में कहा जा सकता है कार्बन चक्र और ये, तो इसको डिस्कस ही कर लेते हैं। तो देखो क्या बोलता है भाई, अगर मैं बोलूं कि सूर्य भगवान अपना है ना, सूर्य जो है वो आपको कितना दिया है भाई, हरे पेड़ पौधों को दिया है हंड्रेड परसेंट दिया है, ठीक है, एनर्जी दिया है, उसमें से वो अपने हरे पेड़ पौधे जो है वो कितना यूज कर पाता है, टेन परसेंट। बात समझ में आई? अब मतलब अब मैं बोलूं हंड्रेड परसेंट है, मतलब एक हजार रुपया अगर कोई दे रहा है आपके दोस्त जिसका नाम सूर्या है, बोलो चलो सूर्या जो है एक हजार रुपया दे रहा है हरा भाई को, ठीक है, हरा भाई को, हरा भाई को मतलब हरे पेड़ पौधे को बोलो एक हजार रुपये दे रहा है, वो कितना यूज कर पा रहा है, वो यूज कर पा रहा है कितना सर, सौ रुपये बस। क्यों? क्योंकि नब्बे परसेंट को इधर उधर में वेस्ट कर दिया, जो उसमें जो है देखो ऊर्जा को जो है वो मुक्त कर देता है, कंज्यूम नहीं कर पाता है, अपने ऊपर नहीं ले पाता, वो सिर्फ टेन परसेंट ही यूज करता है जिसको आगे बढ़ा पाता है, बाकी नाइन्टी परसेंट पूरा वेस्ट कर देता है। लेता जरूर हंड्रेड परसेंट है लेकिन वेस्ट कर देता है, उसके पास सिर्फ टेन परसेंट बचता है। तो सौ एक हजार का टेन परसेंट कितना होगा, सौ रुपया। अब ये सौ रुपया जो है, है ना, वो हरा भाई के पास सौ रुपया आया, वो दिया आपके खरगोश भैया को दिया, है ना, खरगोश भैया को। अब ये हंड्रेड जो है उससे मतलब जो टेन परसेंट है उससे टेन परसेंट निकालो। अब इसका टेन परसेंट कितना होगा बच्चों, टेन परसेंट अगर बोलूँ तो परसेंट कैसे निकालते हैं, टेन बाई डिवाइडेड बाई सौ करो, ठीक, कितना आया भाई, दस आया, मतलब सौ रुपये में दस रुपये दे दिया खरगोश भैया को, मतलब अपना टेन परसेंट दिया खरगोश भैया को।
तो मतलब देखो कैसे खाद्य श्रृंखला बढ़ रहा है और कैसे 10 परसेंट का नियम चलते आ रहा है। फिर इस खरगोश जो है, जितना इसको एनर्जी मिला है, जितना इसको मिला है ऊर्जा, उससे वो क्या करता है, अगले पोषक स्तर तक जाने में क्या पता चलता है कि ये भी इस टेन परसेंट का क्या करता है, सॉरी ये टेन जो बचा है, जितना आया है इसके पास, इसका टेन परसेंट आगे पोषक स्तर में लेके चलता है। मतलब इसको खाने वाला जैसे कि सांप है, उसके पास कितना एनर्जी पहुंचेगा, इस टेन का टेन परसेंट कितना होगा, एक रुपया, है ना। मतलब ये जो है देखो दस परसेंट का जो नियम चल रहा है सीक्वेंस से, वो क्या बोलता है, वो बोलता है कि जितना भी यूज होता है एनर्जी का, वो दस परसेंट ही एनर्जी यूज हो पाता है, जो प्रकृति में जितना भी क्या है आपके खाद्य श्रृंखला बना हुआ है। तो इस प्रकार दस परसेंट का नियम यही बोलता है कि दस परसेंट ही यूज कर पाते हैं जो भी आपके पोषक स्तर में रहने वाले जो भी पदार्थ है, जो भी आपके पोषक स्तर के जितने भी आपके कहा जा सकता है हर एक सीक्वेंस में चलने वाले जो आपके सूर्य, हर पेड़ पौधे, खरगोश, जीव जंतु प्रथम पोषक स्तर, द्वितीय पोषक स्तर और तृतीय पोषक स्तर के जीव जंतु वो टेन परसेंट ही एनर्जी कंज्यूम कर पाते हैं। बात समझ में आई, ये है एनर्जी के टेन परसेंट का लॉ। ठीक है, अब आगे देखते हैं क्या देखे थे, कार्बन साइकिल। अब कार्बन साइकिल में क्या पता है भाई, हम अब्जॉर्ब क्या करते हैं, श्वास क्या ले रहे हैं, ऑक्सीजन, मुक्त क्या कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, उसको ले कौन रहा है, कौन कंज्यूम कर पा रहा है, पेड़। पेड़ कहाँ से लेता है, सौर ऊर्जा से क्या लेता है, प्रकाश संश्लेषण क्रिया से वो ले रहा है एनर्जी। एनर्जी को क्या करता है भाई, एनर्जी जो ऊर्जा मिल रहा है उसमें से वो देता है O two, O two release करता है पेड़ पौधे। O two release करके पेड़ पौधे कौन ले कौन रहा है, एनिमल ले रहा है। एनिमल रिलीज कर रहा है किस, किसमें, पूरा सराउंडिंग में, मतलब बाहर में वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड, उस वायुमंडल में जा रहा है, वो वायुमंडल से कहाँ जा रहा है भाई, फिर पेड़ पौधे कंज्यूम कर रहे हैं। कार्बन डाइऑक्साइड कौन ग्रहण करता है, पेड़ पौधे। कार्बन डाइऑक्साइड कौन छोड़ता है, मनुष्य और जीव जंतु। समझ रहे हो बात कैसे, जीव जंतु जो है कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा है, ले क्या रहा है, ऑक्सीजन। कार्बन डाइऑक्साइड जो छोड़ रहा है वायुमंडल में, उसको कौन ग्रहण कर रहा है भाई, पेड़। अब पेड़ में जो बढ़ रहा है, पेड़ भी सड़ गल के क्या बनता है भाई, मृदा पहुंच जाता है। अब वहां पहुंच जाता है, अब घटक की बातें काम करता है, अब घटक हो रहा है, फिर ये अपघटन होने के बाद फिर क्या होता है, अपघटन होने के बाद क्या होता है, प्रकृति से फिर नया चीज जन्म लेता है। अपघटन की प्रक्रिया से क्या होता है भाई, फिर नया चीज जन्म लेता है, फिर जन्म लेने के बाद वो क्या पता चलता है भाई, ये सीक्वेंस चलता है, फिर से छोटे छोटे घास रूप में बनता है और घास रूप में बनता है, फिर ये जो है जड़ के रूप में पोषक तत्व फिर चलता है, फिर कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करता है, सॉरी O two release करता है, फिर कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, और ये एनिमल जो है, फिर एनिमल मतलब क्या, जीव जंतु, फिर से ऑक्सीजन ग्रहण करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ेगा। तो इस, इस प्रकार साइकिल चलता रहता है और सौर ऊर्जा तक जो लेने वाली चीज है, जो ऊर्जा मिलता है, उसको क्या करता है भाई, कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में सर्कल जो है चलता रहता है। ये है कार्बन चक्र। ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, इससे क्वेश्चन नहीं आया है अभी तक, लेकिन आ भी जा सकता है, एक दो बार आया भी था बीच में, है ना, फिर बाद में आपका दो हज़ार सत्रह से सिलेबस भी चेंज हो गया था, लेकिन इंपॉर्टेंट है भाई। तो कार्बन चक्र कैसे साइकिल चलता है, खाद्य श्रृंखला के भांति ही चलता है, समझिए। लेकिन ये है, इसमें स्पेसिफिक आपको मेंशन करना है कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में। कार्बन जो है और कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन है, अब ये ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जो पैरेलल चलता है, क्योंकि हम ले क्या रहे हैं भाई, ऑक्सीजन। छोड़ क्या रहा है भाई? कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये जो है क्रिया आपके चलाते रहना, सीक्वेंस चलाते रहना, एनिमल एनिमल से आपके क्या, आपके जीव जंतु से लेकर आप जा रहे हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, आपके हरे पेड़ पौधे, फिर जो क्या हरे पेड़ पौधे गल सड़ रहे हैं, फिर क्या हो रहा है, अपघटन हो रहा है, अपघटन होने के बाद फिर वो सृजित हो रहा है, फिर सृजन होने के बाद क्या क्या होता है भाई, फिर से वो साइकिल चलता रहता है, तब जाके आपका क्या होता है भाई, ये प्रोसेस कंप्लीट होता है। तो ये हुआ बात कार्बन चक्र का, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आई बच्चों। अब अब हम क्या बात करेंगे, अब हम बात करेंगे, इंपॉर्टेंट डिस्कशन करेंगे किसके बारे में, पिरामिड के बारे में। जो सीधा पिरामिड था भाई और उल्टा पिरामिड। तो जैसे मैं बोलूँ घास, घास को लेने वाले खाने वाले क्या है भाई आपके खरगोश। अब खरगोश को खाने वाले क्या है भाई, सांप। सांप को खाने वाले क्या है भाई, मोर, गिद्ध। फिर उसको खाने वाला क्या है भाई, बाघ। अब देखो, अब संख्या के आधार पर मैं बात करूं, जीव भार, देखो अभी जीव भार में भी जाऊंगा, फिर अभी संख्या में बात जाऊंगा, किसमें, पिरामिड में। अब सबसे ज्यादा मात्रा किसका रहता है, घास का रहता है। अगर मैं बोलूं डेढ़ लाख प्रजाति मिल रहा है मुझे घास का, उसको खाने वाला कौन है भाई, खरगोश। खरगोश की मात्रा कितना हो जाएगा बच्चों, खरगोश जो है डेढ़ लाख से तो कम ही होगा सर। क्यों? क्योंकि ये जो है इसका उपभोग कर रहा है, खरगोश जो इसको खा रहा है, है ना। उत्पादक हुआ क्या अपना घास फूस हुआ, ठीक है। खा कौन रहा है, बकरी, खरगोश खा रहा है। ये कितना खाएगा, डेढ़ लाख से कम ही खाएगा, इसकी संख्या कम ही होगी। फिर इसकी संख्या फिर कम होगी, किसकी भाई, आपकी जो सांप है उसकी संख्या कम होगी खरगोश से, से। फिर सांप को खाने वाला कौन है, गिद्ध मोर है, उसकी भी संख्या कम होगी। क्यों? क्योंकि ये खाद्य श्रृंखला बना हुआ है सर, यही पिरामिड की चलता है। और ये परमाणु संख्या के आधार पर मैं चलूँ, सॉरी परमाणु संख्या बताऊं, आपके जीवों की संख्या के आधार पर चलूँ तो ये क्या बढ़ रहा है भाई, आपका पिरामिड बढ़ रहा है। और ये पिरामिड क्या है भाई, सीधा बढ़ रहा है। बात समझ में आई? वैसी है, मैं थोड़ा बेसिक जानकारी दे रहा हूँ, ज़्यादा डिटेल्स नहीं जाएंगे, हायर क्लास में आप अच्छे से पढ़ेंगे इस पर, ठीक है। अब ये हुआ सीधा, समझ में आया ये। अब, अब ये तो सीधा हुआ, ठीक है सर। अब क्या होता है, अब बाहर के दृष्टि से कैसे चलेगा बात, तो हम जीव संख्या के बारे में तो देख लिए थे भाई। अब हम देखेंगे कि जो जीव का भार है उसमें कैसे होता है आपको पिरामिड, तो उस पर चर्चा करेंगे अगर, तो एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो हम एग्जाम्पल देखते हैं कि ये जो आपका क्या है भाई, डायटम्स फाइटोप्लैंक्टन है, ये जो छोटे छोटे है, जो आपको जो मछली का जो ये बन रहा है, ये क्या पिरामिड बन रहा है, पिरामिड, जिसमें आप क्या देख रहे हो भाई, ये जो आपको बड़ा बड़ा दिख रहा है वो क्या है भाई, वेल मछली है, इसके बारे में तो आप जानते ही हैं। ये जो है किस पर डिपेंड है भाई, छोटी मछलियों पर। फिर ये किस पर डिपेंड है, इन पे। मतलब ये क्या दिख रहा है, जिसकी मात्रा ज्यादा है वो नीचे में दिखाई दे रहा है, ठीक है भाई। क्वांटिटी के बेस में अगर बात करूं तो ये देखो जिसकी मात्रा ज्यादा दिखाई दे रहा है नीचे में है, लेकिन इसका भार कितना होगा भाई, इसका भार तो बहुत ही क्या होगा, लो होगा, कम ही होगा, एकदम कहा जाए तो नगण्य मान सकता हूं मैं, नेग्लेक्ट कर सकता हूं, इतना भार रहेगा इसका। फिर उससे थोड़ा ज्यादा भार रहेगा सर छोटी मछलियों का, फिर उससे ज्यादा कई गुना भार रहेगा किसका, वेल मछली का। पता है ना भाई वेल मछली का भार कितना होता है, टन में बात करते हैं उसके लिए, है ना, तो वो बहुत ज़्यादा टन रहता है। इसके अगर बात करूं तो क्या पता चला सर कि बाहर की दृष्टि देखूं मैं पिरामिड को तो पता चलता है कि ये जो कैसा हो रहा है भाई, ज़्यादा भार से कम भार की ओर जा रहा है। मतलब देखो भाई क्या है ये, ये जो पिरामिड है वो क्या बन रहा है, उल्टा। तो अगर मैं बोलूं अगर तो जली में जो उल्टा पिरामिड बनता है और स्थली में जो पिरामिड बनता है वो सीधा बनता है मैक्सिमम टाइम्स, ठीक है। इसका पूरा जानकारी आपको कक्षा बारहवीं में और अच्छे तरीके से और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आप फ्यूचर में भी पढ़ेंगे। अगर आपके रिलेटिव है या फिर कोई भैया दीदी जैसे भी हो, उन लोग से आप बिल्कुल पूछ सकते हैं, जो ट्वेल्थ में उनसे आप जानकारी ले सकते हैं। अगर उनको नहीं पता होगा तो हमारे ऐप में आइए और हमारे ऐप में आपको बिल्कुल biology का हमारा जो फैकल्टी है मैम वो आपको अच्छे से बता देंगे। हाँ, तो ये जो है आपका टेंथ क्लास का जो जितना था मैं कवर करा चुका हूँ। और ये जो आपको एक और पिरामिड मिल रहा है वो क्या है भाई, वो किसके आधार पर डिपेंड करता है, पर आपके भार जो मतलब परमाणु संख्या नहीं, मतलब जीव के संख्या पर डिपेंड हुआ है। देखो आपके मृदम पाए जाने वाले कवक वो इस पर घास जो है डिपेंड है, घास को कौन खा रहा है भाई, आपके खरगोश भैया जो खा रहे हैं, है ना, उसको कौन खा रहा है, सांप। अरे अरे इसको भूल गए अपना मेढक बेचारा, है ना, वो इस पर डिपेंड है। फिर उस पर लकड़बग्घा, फिर उसको खाने वाला कौन मिलेगा, बाघ। तो इस प्रकार ये आपका क्या चल रहा है भाई, ये आपका पिरामिड जो है सीक्वेंस चल रहा है, ये पिरामिड जो है बाहर की दृष्टि से नीचे आ रहा है, उल्टा आ रहा है, ठीक। तो हम क्या कवर कर लिए बच्चों, हम पूरा कवर कर लिए भाई, जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था टेन परसेंट के नियम के बारे में भी डिस्कशन कर लिए। तो इस प्रकार हम जो है आपके जो चैप्टर है उसको कंप्लीट कर दिया भाई। और मैं बताना चाहूँगा हमारा जो एग्जाम सीरीज मिशन चल रहा है वो आप लोग के लिए ही चल रहा है स्पेशली, बिल्कुल आप लाइक करें, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों से बिल्कुल इसके बारे में शेयर करें। तो आज के लिए इतना ही करते हैं बच्चों, और मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में, वो भी ज़बरदस्त नया चैप्टर के साथ। धन्यवाद।